ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। बेलगाम शहर में बीजेपी पार्टी एक्जीक्यूटिव मीटिंग अमल में आई। कई सारे मसाइल होने के बावजूद भी पंचायत इंतखाबात और लव जिहाद गोहत्या पर ही दो दिन का भाजपा कारकुनान का जमावड़ा जमा हुआ था। क्या ऐसा सवाल भी विपक्ष की जानिब से पूछा जा रहा है। बेलगाम रूरल कांग्रेस एमएलए ने भाजपा के दो दिन के इजलास पर तंज करते हुए कहा कि रियासत के अवाम के लिए बेहतर योजनाएं स्कीमों पर अमल करने के बजाय पार्टी को कैसे मजबूत बनाया जाए इस पर तवज्जो ज़्यादा दी जाती है। उन्होंने ये भी कहा कि तमाम इजलासों के लिए कोरोना का बहाना दिया जाता है पर भाजपा के लिए कोरोना वगैरह कुछ भी नहीं है, लिहाजा कोरोना के दौर में बेलगाम में दो दिन के इजलास की क्या ज़रूरत थी। बेलगाम में सेशन के लिए यानी कि अधिवेशन के लिए कोरोना का बहाना बताया गया। सेशन या अधिवेशन के लिए कोरोना हो सकता है तो बेलगाम में बीजेपी एग्जीक्यूटिव मीटिंग के लिए नहीं हो सकता क्या? ऐसा सवाल भी मोहतरमा लक्ष्मी हेब्बालकर ने किया। कांग्रेस की अगर हुकूमत नहीं है तो क्या हुआ, लेकिन इंसाफ के लिए आवाज़ उठाना हमारा फ़र्ज़ है और रियासत की फलाह बहबूदी के लिए हमेशा गामज़न रहते हैं। बेलगाम और अतराफ में कई मसाइल है, अवामी नुमाइंदे सरकारी इमदाद के इंतज़ार में है, पर हमेशा जवाब ख़जाना खाली होने की बात कही जाती है। अगर पैसा नहीं है तो फिर इजलासों के लिए कहाँ से पैसा आ रहा है। बाढ़ और बारिश की वजह से रियासत बेलगाम ज़िला में काफ़ी नुकसान हुआ, पर मरकज़ी हुकूमत की जानिब से दस रुपये की जगह एक रुपया इमदाद मिलती है। किसान, मजदूर, बुनकरों की हालत बेलगाम ज़िला में बहुत ख़राब है, लिहाजा पार्टी को मजबूत करने के बजाय आवाम की ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करें, ऐसा भी मशवरा इन्होंने दिया। साबिक वज़ीर आला सिद्धरामैया ने भी भाजपा के दो दिन के इजलास पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि दरअसल भाजपा लीडरान को आवाम की तकलीफात का कोई एहसास ही नहीं, तभी तो बेलगाम में सेशन को रद्द कर दिया गया। पिछले दो सालों से बेलगाम में अधिवेशन क्यों नहीं किया गया? तकरीबन 400 करोड़ के करीब खर्च कर सुवर्ण सौध की तामीर की गई है। कोरोना का बहाना बताकर अधिवेशन को रद्द करने की बात कह रही है, क्या बेंगलोर में कोरोना नहीं आता क्या? ये भी सवाल जो है सिद्धरामैया की जानिब से पूछा गया। या तुम्हारा पीछा करते हुए कोरोना बेलगाम आएगा, ऐसा भी तंजिया सवाल सिद्धरामैया की जानिब से किया गया। किसान परेशान है, बेलगाम में भी किसान एहतजाज कर रहे हैं, पर भाजपा के किस कायद ने किसान की मुलाकात करके इनके दर्द को समझने की कोशिश की? क्या यह हुकूमत वाकई गरीबों के साथ है?
गोकशी का कानून पहले से ही रियासत में मौजूद है, पर क्या आरएसएस ने कभी जानवरों की देखभाल की है? कभी गोबर निकाला है संघियों ने? सिर्फ कानून का फायदा सियासत के लिए करना सीखा है, ऐसा भी सिद्धरामैया ने कहा। आगे उन्होंने कुमार स्वामी और देवेगौड़ा पर जबानी हमला करते हुए कहा कि देवेगौड़ा खानदान सिर्फ रोने में माहिर है, अच्छे और बुरे वक्त में रोने वाला अगर कोई है तो वो देवेगौड़ा और कुमार स्वामी खानदान। रियासत के सियासी हालात देखकर बयानबाजी करना यही इनका काम है। देवेगौड़ा खानदान इंतहाई झूठा है, ऐसा भी उन्होंने कहा। डी के शिवकुमार ने भी बेलगाम में अधिवेशन न करते हुए भाजपा एग्जीक्यूटिव मीटिंग का एहतमाम करने पर सवाल उठाए। इस वक्त यमकनमर्डी के एमएलए और कांग्रेस का एक सतीश जारकीहोली भी मौजूद थे। अब तमाम बातें और बयानात तल्ख अंदाज में बयान किए जा रहे थे, पर अचानक इनकी मुलाकात बेलगाम सामरा हवाई अड्डे पर हुई तो ऐसे मिले जैसे गहरे दोस्त हो और यह नज़ारा भी काफ़ी दिलचस्प था। इस नज़ारे से इतना तो ज़रूर समझ में आया कि भले ही ये किसी पार्टी में रहे हो, जितना इनमें दोस्ताना होता है उतना ही ये कभी भी किसी भी पार्टी में जा सकते हैं और यही दोस्ताना इनके लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। आखिर सियासतदानों की यही तो फितरत होती है कि ये कभी किसी एक पार्टी में नहीं रहते, भले भाजपा हो या कांग्रेस या जेडीएस, पर बेचारी अवाम इसमें ठगी जाती है, क्योंकि हर पार्टी की अपनी विचारधारा, सोच और फिक्र होती है और इसी से मुतासिर होकर कारकुन या मेंबर किसी पार्टी से जुड़ जाता है। पर आजकल विचारधारा से भी ज़्यादा लोग पैसों की अहमियत रखते हैं, तभी तो कोई भी किसी भी पार्टी में जाए, जीते, उन्हें खरीदा जा सकता है। देखते रहिए ITTEHAD NEWS। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।